में आपको अल्कलाइन और एस्टिक क्या चीज होती पहले यही बताँगो और हमारे आसपास में जो महोर्ज है कुप इस तरीके का होचिपा है और यह भी आप देमों आप देखें तो उससे आपको अंधारा भी लगेगा एक बॉटल में यह हमारा एलकलाइन आउनाइस्ट इसका थोड़ी मांतरा में इसमें आपके सामने इस ग्लास में डाल रहाँ यह हमारा मार्केश में अवलेबिल एक ब्रांट बेस ब्रांट से क्यों दुश्मने नहीं तुछ भी अगर आप लेंगे इस तरह के का बोतल बस पानी सब यही काम करेंगे जो आपको इसमें दिख और जो आज की तारीक में यही तैमो से भी आपको नजर आएगा बच्चों के लिए मोस्ट डेंजरस तिंग ना के बल इस प्राइट बलकि कोई भी ब्रांट जो मार्केट में प्लेबिल पेपसी हैं साइवन अप हैं इस तरह के कि नजानी कितने ब्रांट अबलेबिल हैं तो सारे के सारे बच्चों के लिए हानी कारे को अब भी आप देखेंगे तो मैं इसकी थोड़ा सा पार्ट इस जार में डालना हूँ और आम तो पर किसी भी चीज़ की अशिडिटी और अलकिलटी को चेक कर रही के लिए यह एक पी एच जेस्टर के नाम से कहलें जाए यह युनिवर्सल इंडिकेटर कहलाता है तो यह आप नहीं से भी करते हैं जी कुछ बूदे में इसमें डालोंगा कुछ बूदे में इस कि यह तो चार्ट आप लेख रहे हैं इसमें 0 से लेकर 14 तक की डिजिट्स हैं तो 0 से लेकर 6.9 तक अगर कोई चीज़ आती है तो वह एसिडिक कहला है और किस तरीके से हम जान भूचकर अपने इस अलकलाइन बॉडी को एसिडिक कर रहे हैं और कहा जाता है कि अगर आपकी आपकी बॉडी एसिडिक है तो उही बीमारी उसमें प्रिवेश्च करेगी लेकिन अगर आपकी बॉडी एलकलाइन है तो उसमें कोई बीमारी रुती ही नहीं सकती चाहें वो कैंसरी क्यों ना हो और हम अपने बच्चों के साथ में कितना खिलवाल करना है जाने और अन जा है यह मैंने डाला alkaline ionized water में जिसकी कुछ बुने मैंने डाली आपके यह आरो में यह कुछ बुने मैंने डाली अलकोहल में और कुछ बुने मैंने डाल दी आपके cold drink और आप देखिए इनमें कौन कौन से color आएं यह हमारा alkaline blue की दरब हो गया 10 बीच के आजपास का है नौ बीच के आजपास का है वहीं पर अगर हम देख रहे हैं यह हमारा आरो water और यह हमारी clothing और यह हमारी clothing और वाटर जो है वो छे और पांच के आजपास रहता है यह भी हमारा पांच और छे के आजपास रहता है यह लेकिन अगर हम cold drink को देख भी कहां पे है एक या दो के आजपास और सबसे मज़ेदर मत अगर आप देखें कि हम इस पानी के मात्यम से बहुत सरी चीज़ों को अल्कॉलाइन कर सकते हैं लेकिन जहां जो जो लोग cold drink पी रहे हैं खाने के शोकीने पीने के शोकीने बच्चों को बिला रहे हैं उनका क्या हाल होगा वो अभी आप देखेंग कि मैंने इसी alkaline पानी को अगर आरव में डाला तो क्या हो गया ये भी alkaline में convert हो गया जो ये हमारा alcohol है ये भी acid form में होता है इसमें मैंने इस पानी को डाला ये भी इसमें alkaline में convert हो गया लेकिन अगर मैं इसमें alkaline पानी डाल रहा हूँ तो ये इसी भी तरीके से convert नहीं हो र तो ऐसी पांच लीटर भी अगर पी जाएंगे तो उनकी गौडी पे अल्कुलिटी मेंटेन नहीं हो सकती है किसी भी कंडिशन में तो आप प्रोचिए उन बच्छों को बीमार होना है कि नहीं होना है और जिशन से मैंने यह टेमों देखव और आसपास के लोग जो भी इस चीज़ पर देख रहा हैं यहां को लोग देखेंगे मेरे मेरे वीसे हां चोट के रिकक्वस है कम से कम कोल्डरिंग का अपने हातों से अपने बच्छों को कोल्डरिंग रूपी जहर न पिलाएं इतने इमें कहना चाहूंगा, दन्ने वाद